नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे ऑनलाइन चैनल पे। दोस्तों, आज काफ़ी लंबे समय के बाद करंट अफेयर का ये लेक्चर मैं लेने जा रहा हूँ। वैसे मेरी पूरी कोशिश थी कि कल से ही लेक्चर लेना स्टार्ट कर दूँ, लेकिन कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम हो जाने के कारण मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पाया। तो दोस्तों, आज से हम पहले की तरह रेगुलर हर दिन करंट अफेयर का आपको एक लेक्चर दिया करेंगे। साथ ही हमारे Youtube channel पर जो भी सब्जेक्ट अधूरे रह गए हैं उनको हम जल्द से जल्द पूरा करने की भी कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, अभी हाल ही में जो एग्जाम्स हुए हैं वहाँ पर आपको हमारे वीडियोस का भरपूर लाभ मिला होगा, ये उम्मीद मैं करता हूँ। और आगे जो भी एग्जाम्स होंगे उनके भी सिलेबस हम जल्दी से जल्दी कवर करने की कोशिश जरूर करेंगे। तो चलिए, अगर आप नए हैं तो प्लीज़ आप चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को दबाइएगा ताकि आपको सारे वीडियोस का नोटिफिकेशन समय पर मिलते रहें। फेसबुक और टेलीग्राम पर दोस्तों आप हमसे जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम पे तो आप बिल्कुल जुड़ जाइए, क्योंकि यहाँ पे मैं रोजाना अपडेट शेयर करता हूँ। जैसे कि आज आज हम ये लेक्चर लेंगे, आज क्लास होगा कि नहीं होगा, इस तरह की जानकारी मैं यहाँ पर शेयर करता हूँ। क्लास से जो नोट्स, पीडीएफ और अन्य तरह के वीडियोस आप इंस्टा मोजो पर जाकर खरीद सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं आज की क्लास का। पहला प्रश्न हम देखते हैं। पहला प्रश्न है, भारत द्वारा पाकिस्तान से मोस्ट फेवर्ड नेशन का दर्जा भी हाल में पुलवामा अटैक के बाद वापस ले लिया गया है। तो आपको ये बताना कि इस दर्जा के वापस लेने के बाद वहां से आयातित सभी वस्तुओं पर कितने प्रतिशत की दर से बेसिक सीमा शुल्क लगाया जाएगा। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये दोस्तों, ये हो सकता है और इसके बारे में बहुत सारी जानकारी मैं आपको बताने वाला हूं, तो बिल्कुल ध्यान से आप सुनेगा। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी 200 प्रतिशत। याद रखिएगा, मोस्ट फेवर्ड नेशन का दर्जा वापस लेने के बाद अब वहां से आयात की जाने वस्तु में कितने प्रतिशत की आयात शुल्क लगेगी? 200 प्रतिशत की। ठीक है, कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे भारत जो है 1 जनवरी 1995 को विश्व व्यापार संगठन का सदस्य बना था और इसके जस्ट एक साल बाद 1996 में मोस्ट फेवर्ड नेशन का दर्जा भारत ने पाकिस्तान को दे दिया था। अब हम बार बार बोल रहे हैं मोस्ट फेवर्ड नेशन, इसका मतलब क्या होता है, इसके लाभ क्या होते हैं, ये सारी जानकारी मैं आपको आगे दूंगा। तो देखिए, ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि भारत ने पाकिस्तान को मोस्ट फेवर्ड नेशन का दर्जा कब दिया था? 1996 में। ठीक है, और पाकिस्तान की ओर से भारत को ऐसा कोई दर्जा नहीं दिया गया था। भारत ही हमेशा जो है पाकिस्तान के प्रति सरल और सहज व्यवहार करता है और उनकी गलतियों को नज़रअंदाज किया करता था। लेकिन इस बार भारत भी अपने कठोर जो है फैसला लेने पे मजबूर हो गई है बार बार अटैक होने के बाद। तो मोस्ट फेवर्ड नेशन क्या होता है और क्या फ़ायदे होते हैं, इसको भी हम देख लेते हैं। देखिए, मोस्ट फेवर्ड नेशन मतलब सर्वाधिक तरजीही देश, मतलब जिसको हम प्राथमिकता देते हैं, ठीक है, किसमें, इंपोर्ट एक्सपोर्ट में। और इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि ये दर्जा अगर हम किसी देश को दे देते हैं तो इस बात का आश्वासन रहता है कि उसे कारोबार में, मतलब इंपोर्ट एक्सपोर्ट में, बिजनेस में कोई नुकसान नहीं पहुंचाया जाएगा। इस दर्जे के लाभ क्या हैं? ये दर्जा मिल जाने के बाद कारोबार में ये जो दर्जा है एक्चुअल में कहाँ पे दिया जाता है? कारोबार में दिया जाता है। इसके तहत आयात निर्यात में आपस में विशेष छूट मिलती है। यह दर्जा प्राप्त देश कारोबार सबसे कम आयात शुल्क पर होता है। भारत और पाकिस्तान के बीच वर्ष 2012 के आंकड़ों के अनुसार लगभग दो दशमलव छः जीरो बिलियन डॉलर का व्यापार होता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं। दूसरा प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में किस स्थान पर डीजल से बिजली में परिवर्तित पहले इंजन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया? तो ये भी क्वेश्चन महत्वपूर्ण हो सकता है। ये पहले तरह का ये इस तरह की चीज़ें हुई है, तो कहाँ पर हुई है? वाराणसी में। चलिए इसके बारे में भी हम कुछ जानकारी लेते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 19 फरवरी को अपने संसदीय क्षेत्र कहाँ पर? वाराणसी में डीजल लोकोमोटिव वर्क्स परिसर में विश्व का पहला डीजल कन्वर्टेड इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव को हरी झंडी दिखाई है। साथ ही काशीवासियों को लगभग उन्नीस उनतीस सौ करोड़ रुपए की परियोजनाओं की सौगात भी दी है। वाराणसी में अपने लगभग पाँच घंटे के कार्यक्रम के दौरान प्रधानमंत्री रोडी मोदी रोहनिया विधानसभा क्षेत्र के औठे गांव में जनसभा को भी संबोधित किया। तो कौन से गांव में जनसभा को संबोधित किया ये भी आपसे पूछे जा सकते हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने डीजल से इलेक्ट्रिक में परिवर्तित दस हज़ार हार्स पावर क्षमता वाले लोकोमोटिव इंजन का लोकार्पण किया है। अब आगे बढ़ते हैं, उत्तर प्रदेश। अभी हमने हाल ही में वाराणसी के बारे में पढ़ा, तो वाराणसी कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश। और उत्तर प्रदेश के बारे में कुछ जानकारी मैं आपको दे देता हूँ। यहाँ के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, राजधानी लखनऊ है और सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य है। अगर बात करें सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य तो वो है सिक्किम, मात्र छः लाख यहाँ की जनसंख्या है, ठीक है। और सबसे ज़्यादा आठ राज्यों के साथ ये सीमा शेयर करता है और एक केंद्र शासित प्रदेश जो कि दिल्ली है। शास्त्रीय नृत्य क्लासिकल डांस क्या है? कथक, ठीक है। कथकली केरल का है, तो यहाँ पे आप कंफ्यूज नहीं होना। कथकली केरल, कथक कहाँ का? उत्तर प्रदेश का। कौन सा टाइगर रिजर्व है? दुधवा पीलीभीत। कानपुर में है चीनी अनुसंधान केंद्र। ये सारी चीज़ें आप हम किसकी बात करें? उत्तर प्रदेश की, ठीक है। गंगा और यमुना का संगम स्थल इलाहाबाद, इसको हम किस नाम से जानते हैं? प्रयागराज, ठीक है। और अभी प्रयागराज में क्या हो रहा है? कुंभ मेला। अब आपको ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कुंभ मेले का आयोजन कब से कब तक होगा? पंद्रह जनवरी से चार मार्च तक, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं। तीसरा प्रश्न है, गैर सरकारी संस्था सेव द चिल्ड्रन द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार प्रत्येक वर्ष युद्ध के कारण विश्व भर में कितने बच्चे मारे जाते हैं? तो इस रिपोर्ट के अनुसार कितने बच्चे मारे जाते हैं? लगभग एक लाख बच्चे। दुनिया भर में युद्ध से हर साल एक लाख बच्चे की मौत हो जाती है। किसकी रिपोर्ट के अनुसार? सेव द चिल्ड्रन की रिपोर्ट के अनुसार, ठीक है। विश्व के प्रसिद्ध गैर सरकारी संगठन सेव द चिल्ड्रन इंटरनेशनल द्वारा हाल ही में जारी रिपोर्ट में कहा गया कि युद्ध और उसके प्रभाव की वजह से हर साल कम से कम एक लाख बच्चों की मौत हो जाती है। इसमें भूख और मदद न मिलने जैसे प्रभाव भी शामिल है। तो ये आपको इसका आ, कौन सा संगठन ये रिपोर्ट जारी किया, ये आपको नाम याद रखना है। कुछ आगे हम देख लेते हैं इसके बारे में। संगठन की मुख्य कार्यकारी अधिकारी थोरिंग शिम ने एक बयान में कहा कि हर पाँच में से करीब एक बच्चा संकटग्रस्त इलाकों में रह रहा है। बीते दो दशक में यह सबसे बड़ी संख्या है। इन संकटग्रस्त इलाकों में कौन कौन से देश आते हैं? अफगानिस्तान, मध्य अफ्रीकी गणराज्य, कांगो, इराक, माली, नाइजीरिया, सोमालिया, दक्षिण सूडान, सीरिया और यमन देश। तो देखिए, इतने ज़्यादा जानकारी आपको जाने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको ये संख्या और इसका जो संस्था का नाम है, ये दो चीज़ आपको जानना है, ठीक है। सेव द चिल्ड्रन, इसके बारे में देख लेते हैं। सेव द चिल्ड्रन विश्व के सबसे पुराने बाल अधिकार संगठनों में संगठनों में से एक है। इसकी स्थापना संयुक्त राष्ट्र से भी पहले वर्ष 1919 में हुई थी। भारत जो है यह भारत में वर्ष 2008 से कार्यरत है। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं। चौथा प्रश्न है कि हाल ही में किस टेनिस खिलाड़ी ने कतर ओपन का खिताब अपने नाम किया? तो कतर ओपन का खिताब किसने अपने नाम किया है? एलिस मर्टेन्स, ठीक है, नाम याद रखिएगा। बेल्जियम की विश्व नंबर 21 खिलाड़ी एलिस मर्टेन्स ने विश्व नंबर तीन सिमोना हालेप को हराकर दोहा कतर में आयोजित कतर ओपन का जो खिताब है वो अपने नाम कर लिया है। यह उनका पहला डब्ल्यू टी ए प्रीमियम स्तर का खिताब है और उनके करियर का पांचवा खिताब है। बेल्जियम की एलिस मर्टेन्स ने रोमानिया की सिमोना हालेप को तीन सेट जो हराया वो मुकाबले में कितने कितने से हराया ये आपको यहाँ पे दिया हुआ है। तो ये जानकारी तो उतनी महत्वपूर्ण नहीं है, आपको याद रखना है कि किसने किसको हराया है और कहाँ पे ये खेल हो रहा था, ठीक है। तो कतर मैप में देख लीजिए, देखिए यहाँ पे वर्ल्ड मैप में आप देख सकते हैं कतर, और इसकी जो राजधानी है वो है दोहा, और कौन सा करेंसी यहाँ पर चलता है, कतरी रियाल। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच देखते हैं। पांचवा प्रश्न की हाल ही में स्वच्छता एक्सीलेंस अवार्ड किस नगर निगम ने जीता? तो स्वच्छता एक्सीलेंस अवार्ड जो है कौन से नगर निगम ने जीता है? रायगढ़। और ये कहाँ पर है? ये है छत्तीसगढ़ में, ठीक है। तो इसके बारे में भी हम कुछ इन्फॉर्मेशन लेते हैं। छत्तीसगढ़ के रायगढ़ नगर निगम ने स्वच्छता एक्सीलेंस अवार्ड 2019 जीता है। साथ ही अंबिकापुर तथा कुंभाकोनम ने नगर निगम ने क्रमशः दूसरा व तीसरा स्थान प्राप्त किया है। वैधानिक नगर की श्रेणी में जसपुर नगर, मलप्पुरम तथा सूरजपुर की नगर परिषद ने पुरस्कार जीते हैं। मिलियन से अधिक जनसंख्या वाले, एक मिलियन में कितने होते हैं? दस लाख, ठीक है। तो दस लाख से अधिक जनसंख्या वाले शहरों की श्रेणी में ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन को सम्मानित किया गया है और एस्पिरेशन डिस्ट्रिक्ट में चास म्यूनसिपल कॉरपोरेशन को सम्मानित किया गया है। तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण तो ये है कि किसे स्वच्छता एक्सीलेंस अवार्ड 2019 से नवाजा गया, रायगढ़, जो कि कहाँ पर है? छत्तीसगढ़ में। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छः देखते हैं। छठा प्रश्न है कि किस देश के शोधकर्ताओं ने बिना जीपीएस की सहायता से चींटी की तरह चलने वाले रोबोट का निर्माण किया है? तो कौन से देश ने इस रोबोट का निर्माण किया है? फ्रांस देश ने।
इमेज पे आपको इस रोबोट का जो है चित्र दिख जाएगा। French National Centre for Scientific Research के शोधकर्ताओं ने चींटी की तरह चलने वाली एंट बोट, इसका नाम भी एंट बोट रख दिया गया है क्योंकि ये चींटी की तरह और उसके सिद्धांत पे चलती है, ठीक है। यह अपने आसपास के माहौल में खोजबीन कर सकता है और बिना जीपीएस, जीपीएस मतलब ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम, बिना इसके सहायता से घर तक वापस आ सकता है। इसके लिए वैज्ञानिकों ने मरुस्थली चींटियों से प्रेरणा ली जो अकेले ही यात्रा करते हैं। चींटियां अपनी अवस्थिति का पता करने के लिए ध्रुवीय रोशनी तथा पराबैंगनी रोशनी का उपयोग करती है। तो इसी टेक्नोलॉजी के साथ ये काम करता है। इसका ही जो है छह टांग है, तो इस छह टांग वाले रोबोट में ऑप्टिकल कंपास है सहायता से, और इसकी सहायता से यह ध्रुवीय रोशनी का पता लगाकर अपनी दिशा निश्चित करता है। इसमें सूर्य की दिशा में ऑप्टिकल मूवमेंट सेंसर लगा है जिससे यह तय की गई दूरी की गणना भी कर सकता है। तो ये तो काफ़ी टेक्निकल टर्म हो गए, बस आपको ये याद रखना है कि इसका नाम क्या है, कौन से ऑर्गेनाइजेशन और किस देश में ये बना है। अब आगे बढ़ते हैं, फ्रांस थोड़ा मैप में देख लेते हैं, ये है फ्रांस और इसकी जो राजधानी है पेरिस है और यहाँ पे क्या चलता है, यूरो। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं। सातवां प्रश्न है कि भारतीय वायुसेना को हाल ही में अमेरिका से कौन से हेलीकॉप्टरों की पहली खेप प्राप्त हो गई? तो अमेरिका से कौन सा हेलीकॉप्टर भारत को प्राप्त हुआ है, भारत के वायुसेना को, इसका नाम है चिनूक, ठीक है। अब इस हेलीकॉप्टर की जो खूबियां हैं उसको भी हम आपको बताएंगे। भारतीय वायुसेना को मिले चार Chinook helicopter. America aerospace company Boeing ने 10 फरवरी 2019 को भारतीय वायुसेना के लिए चार चिनूक सैन्य हेलीकॉप्टर की आपूर्ति गुजरात के मुंद्रा बंदरगाह पर की। देखिए दोस्तों, मैं काफ़ी लंबे समय से करंट अफेयर क्लास नहीं लिया था, इसलिए कुछ इंपॉर्टेंट जो छूट गए थे पिछले दिनों जो क्लास में नहीं ले पाया था उसके भी जो करंट अफेयर है वो इंक्लूड किया, उसकी इंक्लूड कर दिया हमें इस क्लास में। तो आप ये ना सोचिए कि काफ़ी पुराना करंट अफेयर मैं पढ़ा रहा हूँ। इन्हें जल्द ही औपचारिक तौर पर भारतीय वायुसेना में शामिल किया जाएगा। भारत को कुल पंद्रह चिनूक हेलीकॉप्टर प्राप्त होंगे। चिनूक बहुउद्देशीय वर्टिकल लिफ्ट प्लेटफॉर्म हेलीकॉप्टर है जिसका इस्तेमाल सैनिक हथियारों, उपकरण और ईंधन को ढोने में किया जाता है। इसकी जो क्षमता है 9.6 टन वजन ये उठा सकता है, जिससे भारी मशीनरी, तोप और बख्तरबंद गाड़ियां ले जाने में ये सक्षम है। इसी चिनूक हेलीकॉप्टर की मदद से अमेरिका ने लादेन को मार गिराया था। तो इस हेलीकॉप्टर को आप यहाँ पर देख सकते हैं और इसका नाम आपको याद रखना है, चिनूक इसका नाम है, ठीक है। भारतीय वायुसेना को ये मिला है और कहाँ से, अमेरिका से, ठीक है। और इसकी कंपनी का नाम क्या है, अमेरिका जो एरोस्पेस कंपनी, इसका नाम है बोइंग। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। आठवां प्रश्न है कि हाल ही में अमेरिका में किस कारण से राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप द्वारा आपातकाल घोषित किया गया है? तो किस कारण से आपातकालीन घोषित किया है? मैक्सिको बॉर्डर पर दीवार का निर्माण, ठीक है। तो मैक्सिको बॉर्डर पर दीवार के निर्माण के लिए डोनाल्ड ट्रंप जितना अमाउंट पैसा चाहते थे वो संसद नहीं दे रही थी। तो यही सारी चीज़ें हम देखेंगे आगे।
अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने 16 फरवरी 2019 को राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर दी है। डोनाल्ड ट्रंप ने यह घोषणा की अवैध आव्रजकों से देश की रक्षा के लिए यह जरूरी कदम है, इन्होंने कहा है। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया है। अमेरिकी राष्ट्रपति ने व्हाइट हाउस में संवाददाताओं से कहा कि आपातकाल की घोषणा करने का कदम अवैध आव्रजकों, मतलब जो भी बाहर से लोग आते हैं अपराधी, इनको रोकना है। इस कदम से अमेरिकी मैक्सिको की सीमा पर दीवार निर्माण के लिए संघीय कोष से सरकारी सहायता राशि जारी हो सकती है। अमेरिकी संसद अमेरिकी अमेरिका मैक्सिको सीमा पर दीवार बनाने के प्रस्ताव का विरोध कर रहा है। इस कारण ट्रंप और संसद में टकराव चल रहा था। तो इसके बाद आगे देखते हैं, इसलिए सरकारी खजाने का इस्तेमाल करने के लिए राष्ट्रपति ने अपनी शक्तियों का उपयोग करते हुए राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया है। इसमें ट्रंप अब मनचाहे तरीके से मैक्सिको की सीमा पर दीवार बनाने के लिए सरकारी खजाने का उपयोग कर सकेंगे। करीब 200 मील लंबी इस दीवार के निर्माण के लिए ट्रंप ने अमेरिकी संसद से 5 बिलियन डॉलर की मांग की थी, लेकिन संसद ने उन्हें मात्र 1.3 बिलियन डॉलर का ही फंड संसद से इनको मिल पाया था, जिससे ट्रंप नाखुश थे और इसके कारण ये फैसला लिया गया है। इमेज में आप इस दीवार को देख सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं। नौवां प्रश्न कि हाल ही में कौन भारतीय वायुसेना की पहली महिला फ्लाइट इंजीनियर बन गई हैं? तो ये क्वेश्चन भी महत्वपूर्ण हो सकता है क्योंकि ये पहली महिला है और इनका नाम है हीना जायसवाल। फ्लाइंग लेफ्टिनेंट हीना जायसवाल भारतीय वायुसेना की पहली महिला फ्लाइट इंजीनियर बन गई हैं। वे बेंगलुरु के उत्तरी उपनगर में स्थित येलाहांका एयर बेस की 112वीं हेलीकॉप्टर यूनिट की फ्लाइंग फ्लाइट लेफ्टिनेंट थी। तो बस इनका आपको क्या याद रखना है, नाम याद रखना है, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 10 देखते हैं। हाल ही में किस राज्य में पंचायती राज और स्थानीय निकायों के चुनाव लड़ने के लिए शैक्षणिक योग्यता की अनिवार्यता को खत्म कर दिया गया? तो कौन से राज्य में ऐसा किया गया है? राजस्थान राज्य में। ये काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकता है, इसके बारे में मैं आपको कुछ और जानकारी देता हूँ। राजस्थान विधानसभा में हाल ही में पंचायती राज संशोधन विधेयक और नगर पालिका संशोधन विधेयक पारित कर दिए गए हैं। इन संशोधन विध इन संशोधन विधेयकों के अनुसार अब पंचायती राज और स्थानीय निकायों के चुनाव लड़ने के लिए शैक्षणिक योग्यता की अनिवार्यता अब खत्म कर दिए गए है। पहले इसमें कुछ शैक्षणिक योग्यता थी, अब इन चुनावों को लड़ने के लिए पढ़ा लिखा होना जरूरी नहीं है। अब अनपढ़ भी सरपंच से लेकर प्रधान प्रमुख और पार्षद से लेकर मेयर तक का चुनाव लड़ सकेंगे। राजस्थान में पंचायत समिति, जिला परिषद व नगर पालिका चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता की बाध्यता 2015 में वसुंधरा राजे सरकार ने लागू की थी, जिसे अब अभी हटा दिया गया है। अब कुछ अन्य महत्वपूर्ण समाचार भी हम एक नज़र देख लेते हैं। ईरान के राष्ट्रपति हसन रूहानी ने हाल ही में स्वदेश निर्मित पनडुब्बी फतेह का ज, जलावतरण किया है। तो आपको कौन से देश का और क्या नाम है, ये चीज़ आपको यहाँ पर याद रखनी है। पाकिस्तान ने दो दिवसीय यात्रा पर आए सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान को देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान निशान पाकिस्तान से नवाजा है। पाकिस्तान के राष्ट्रपति आरिफ अलवी ने उन्हें यह सम्मान दिया है। देखिए, पाकिस्तान अभी बहुत ज़्यादा आर्थिक संकट से जूझ रहा है, तो एक तरह से पाकिस्तान घूस दे रहा है इनको, ये भी आप समझ सकते हैं। यहाँ पे आरबीआई ने केंद्र सरकार को अट्ठाईस हज़ार करोड़ रुपए का अंतरिम लाभांश देने की घोषणा की है। लाभांश मतलब लाभ का हिस्सा। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू ने अन्नदाता सुखी भव योजना 2019-20 की घोषणा की है, जिसके तहत पाँच एकड़ से कम जमीन वाले प्रत्येक किसान को नौ हज़ार रुपये दिए जाएंगे। देखिए, यहाँ पे दो तीन चीज़ इंपॉर्टेंट है। एक तो इसका नाम और कौन से राज्य, आपको ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि अन्नदाता सुखी भव योजना किस राज्य की योजना है, तो आपको याद रखना है आंध्र प्रदेश की। और इस योजना के तहत किस किसानों को मदद मिलती है, पाँच एकड़ से कम जमीन वाले किसान को नौ हज़ार रुपये दिए जाएंगे। फ्रांस में इस हफ्ते हुए नए कानून संशोधन के तहत यहाँ की स्कूल को अपने फॉर्म में माँ और पिता के स्थान पर पेरेंट वन और पेरेंट टू लिखना होगा। समलैंगिक अभिभावकों के खिलाफ भेदभाव को रोकने के लिए ये कदम उठाया गया है। वेस्टइंडीज के विस्फोटक सलामी बल्लेबाज क्रिस गेल ने भी अंतर्राष्ट्रीय वनडे से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। भारतीय वायुसेना ने राजस्थान के पोखरण में मेघाभ्यास वायु शक्ति का आयोजन अभी हाल ही में किया। जम्मू कश्मीर प्रशासन ने हाल ही में लद्दाख को कश्मीर से पृथक करते हुए उसे एक अलग डिवीजन अथवा मंडल घोषित किया है। इस घोषणा से अब राज्य में तीन प्रशासनिक इकाइयां जम्मू, कश्मीर और लद्दाख, ये तीन इकाइयां अब हो जाएंगी। एनआरआई विवाह पंजीकरण विधेयक 2019 के अनुसार किसी अनिवासी भारतीय ने अपनी विवाह का पंजीकरण शादी की तारीख से 30 दिनों के भीतर नहीं करवाया है, तब अब उनको पासपोर्ट अथवा यात्रा दस्तावेज जो है जब्त कर दिया जाएगा इनसे। राजस्थान सरकार ने गुर्जर सहित पांच जातियों को पाँच प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान करने वाला विधेयक विधानसभा में पारित किया है। तो दोस्तों ये सारे क्वेश्चंस आपको ध्यान में रखना है और आज आपको मैं किसी टाइप का प्रश्न नहीं पूछ रहा हूँ क्योंकि काफ़ी लंबे समय के बाद मैं क्लास लिया हूँ ये, और कल से मैं आपको एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका जो आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो आज कमेंट में आप ये बता सकते हैं कि अभी जो हाल ही में एग्जाम्स हुए हैं आपके, वहाँ पे आपको कितना बेनिफिट मिला और कौन-कौन से सब्जेक्ट आपको आगे पढ़ने हैं, इस तरह की चीज़ें आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों आज की क्लास में बस इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।